सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल Gyandeep hindi चैनल पर। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं बीसी सखियों के बाद अब स्वयं सहायता समूह पर भी काफ़ी संकट के बादल दिख रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से स्वयं सहायता समूह में रोज़गार की एक होड़ सी लगी हुई थी, जहां हर प्रकार की रोज़गार के नए नए अवसर खुल रहे थे, लेकिन अब इस पर एक काफ़ी समस्या निकल कर सामने आ रही है। तो अब आसानी से नहीं मिल सकेगा स्वयं सहायता समूह को कोटा। क्यों नहीं मिल सकेगा, इस पर क्या यहाँ पर धांधली हुई है, इसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले और सबसे सटीक खबरें आपके समक्ष लगातार मैं इस वीडियो के समक्ष लाता रहता हूँ। तो इसमें जो सूत्र के मुताबिक यह जानकारी मिली है कि प्रतापगढ़ के कोटे से संचालन में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को वीरता दी जा रही है और इस पे जो कोटे के संचालन में जो स्वयं सहायता समूह है उस पर काफ़ी वीरता दी जा रही है। लेकिन अब गांव के प्रधान समेत कोटे के चयन को लेकर घर व परिवार की महिलाओं को समूह से जोड़ रहे हैं, यानी कि अपने अपने परिवार और घर को यहाँ पर एक सिफारिश की तौर पर जोड़ा जा रहा है। कोटे के लिए कागजों पर बैठक का कराकर चयन करने की शिकायत अफसरों तक पहुंच चुकी है, यानी कि अपने घर पर कागजों पर यह जो चयन है उसकी प्रक्रिया को यहाँ पर बरकरार की जा रही है और सरकार के पास यह इसकी शिकायत पहुंच चुकी है। ऐसे में अब कोटे के चयन में पारदर्शिता पर जोर दिया जा रहा है, यानी कि जो चयन की प्रक्रिया है उस पर जोर दिया जा रहा है और अफसरों के माध्यम से ही इसका अब चयन किया जाएगा। उसकी वीडियोग्राफी होगी, यानी कि जब चयन होगा तो उसकी वीडियोग्राफी होगी, अब कागजों पर यह चयन नहीं किया जाएगा। एक से अधिक आवेदन पर डीसी एनआरएलएम को अनुमोदन करना होगा, यानी कि आप अनुमोदन करने के बाद ही आवेदन कर सकेंगे, उससे पहले आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। इसके अनुमोदन पर ही स्वयं सहायता समूह के नाम पर कोटा आवंटित किया जाएगा। जब आप अनुमोदन करेंगे उसके बाद ही यहाँ पर कोटा आवंटित आवंटित जो है वो किया जाएगा सरकार की तरफ से। अगर इसमें किसी भी प्रकार की कोई धांधली होती है तो यह वीडियोग्राफी के माध्यम से यह सरकार के सब उन अफसरों तक पहुंच सकता है आपका यह वीडियो। तो आप इसमें धांधली बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ज़िले भर में करीब सौ ग्राम पंचायतों के कोटे का संचालन स्वयं सहायता की महिलाएं कर रही हैं। ऐसे में कोटे के आवंटन के समूह की महिलाओं को प्राथमिकता पहले दी जा रही है, यानी कि प्राथमिकता महिलाओं को दी जा रही है, यानी कि महिलाओं के ऊपर काफ़ी ऐसे रोज़गार के समक्ष बहुत सारी ऐसी रोज़गार आ रही हैं जिससे महिलाएं अपने स्वयं के रोज़गार पर आत्मनिर्भर भारत की तरफ आगे बढ़ रही हैं। इसके लिए अब खेल होने यानी कि बेहतरीन ऐसे प्रदर्शन हो रहे हैं महिलाओं की तरफ से, जो एक अपने आप पर एक अलग ही जोर दिया जा रहा है। ऐसे में जो अपने प्रधान अपने चहेते समूह को कोटा आवंटित करने पर प्रतिष्ठा फंस फंसा रहे हैं, यानी कि जैसे अपने कोटे जैसा नया कोटा आ रहा है तो अपने चहेते को ही यहाँ पर कोटा दिया जा रहा है, बाकी को यहाँ पर यहाँ पर नहीं दिया जा रहा है। इस पर काफ़ी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर सरकार का एक फैसला आया है। उदाहरण के तौर पर सदर तहसील के क्षेत्र रामपुर भोजपुर में यहाँ पर एक कोटे का आवंटन जो कमिश्नर तक पहुँचा, इसमें डीएम को पत्र लिखकर मामले की जांच कराई गई। इसके लिए जांच कराने के बाद यह यह सही पाया गया। तो इसमें काफ़ी बेहतरीन तरीके से इस पर काम चल रहा है। बढ़ते मामलों को देख राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के निर्देशक ने स्पष्ट किया है कि अगर गांव में कोटे के लिए कई समूह आवेदन करेंगे तो डीसीएनआरएलएम के अनुमोदन पर ही समूह को कोटे के संचालन की जिम्मेदारी दी जाएगी, अन्यथा नहीं दी जाएगी। जब जिम्मेदारी दी जाएगी, अनुमोदन होगा, उसके बाद ही एनआरएलएम के द्वारा यह अनुमोदन करने के बाद ही स्वयं समूह को यह कोटे का आवंटन किया जाएगा। इसमें निर्धारित शर्त पूरा करने पर चयन होगा। अगर आप शर्त पूरा करते हैं उसके बाद ही आपका इसमें चयन पूरा हो पाएगा। मानक करना होगा पूरा, यानी कि मानक जो भी मानक इसमें बताए गए हैं उन मानकों को पूरा करना होगा, उसके बाद ही इसमें आप आवेदन कर सकते हैं और इसमें आप चयन हो सकते हैं। और एनआरएलएम द्वारा गांव में किए जाएगी इसमें आवेदन की प्रक्रिया, यह देखते हुए कि कौन सा समूह अधिक सक्रिय है और कौन सा कम है। समूह तरह तरह के उत्पादन उत्पाद पैदा कर रहा है। ऐसे में जो विभिन्न प्रकार के समूह हैं उनके ऊपर सारी निगरानी रखनी जा रखी जा रही है। समूह की महिलाएं रोजगार से जुड़ी हुई हैं। ऐसे में इसके अलावा अन्य कई शर्तों को पूरा करना होगा। शर्त पूरा करने वाले समूह को ही कोटे का आवंटन किया जाएगा, तो उससे पहले आप इसमें आवेदन नहीं ले सकते हैं। तो इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि एक से अधिक समूह के आवेदन करने पर इसका सत्यापन होगा। अगर आप एक से अधिक इसमें आवेदन करते हैं तो इसमें उसके बाद ही सत्यापन होगा। निर्धारित सत्र शर्त पूरा करने वाले समूह को ही कोटे का आवंटन किया जाएगा। तो इसमें doctor N N Mishra DC NRLM द्वारा यहाँ पर यह प्रस्तावित किया गया है। तो इसमें इनका यह बेहतरीन तरीके से इसमें इसका इस चयन प्रक्रिया को पूरा करने वाले हैं। तो इसमें जो स्वयं सहायता समूह के जो महिलाएं हैं उनके लिए यहाँ पर यह दिक्कत पैदा कर सकता है। अगर आप इसमें किसी भी प्रकार की कोई धांधली करती हैं, अगर इस प्रकार से पाई जाती हैं तो आपके ऊपर काफ़ी कड़ी कार्रवाई होने वाली है। तो आप सतर्कता से इस कार्य को करिए, अपनी ईमानदारी के साथ करिए और आपको इसका बखूबी ढंग से इसमें आपका इनाम मिलने वाला है। तो कैसी लगी हमारी यह वीडियो हमारे इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो किसी भी प्रकार की कोई हेल्प की ज़रूरत हो तो हमारे इस बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी हेल्प करने की कोशिश ज़रूर करेंगे और रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी तरह की नई टॉपिक और नई वीडियो के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.